मैं हूं डाक्टर कवीतर, आज मैं बताने वाले डाइबेट के लिए अक्युपेशर पोई उसकी पहले मैं आपको दो-तीन डाइबेट के वारे में नहीं तो शुगर के वारे में बोलना चाहती हूं हम जो जो जिस चीज के लिए 10 सार 15 सार जो मेडिसिन खा रहे क्या मलब क्या बेंफिट है नहीं तो lifelong एक मेडिसिन हमखा रहे हमारा शुगर का लेवल कंट्रोल हो रहे है क्यूँ अग्युग तो नहीं हुआ ना सो हम इतना सार जो मेडिसिन खाने से अमारा फाइदा क्या है नहीं उसके साथ साथ हम एक और काम करता है हमारे lifestyle, हमारे walking, हमारे diet हम बहुत सारे control में ही रहते हैं बट स्टिल हमारा जो sugar का level normal control में ही रहते हैं ताकि normal level में नहीं हो रहे हैं इसके वारे में हम कुदी सोचना पड़ेगा हम को इतना साल से हम एक काम को बहुत स्टिकली फोलो करके भी हमको क्यों नहीं हो रहे है क्यों मेरे जो कोस्टेन है हम अपना आपको ये कोस्टेन को पूछना जहरो है क्योंगे हम एक चीज को करते आरे करते आरे मगर उसकी साथ स अबसाद हमको क्या पेलिफिट मिल रहे हमारा आइस में प्रोब्लम मारे हमारा स्किंग में प्रोब्लम मारे हमारा बहुत जादा ओबेसिटी में जा रहे है सो हम लोग 15-20 साल से एक मेडिसिन खाने से हमारा आइदर हमारा शुगर तो नॉर्मल नहीं हुआ हम लोग क्यों लाइफ लोग एक मेडिसिन लेना पड़ रहे हैं यह एक सवाल है क्योंकि यह कॉंटरवेसियल हो सकते हैं बढ़ हमारा हम अपना आपको यह पूछना बहुत ज अंदर की डर को अठागी चीज़ है अगर डर एक चीज़ अपना दिमाग से निकाल के नहीं तो हमारा अंदर मेरे को शुगर बढ़ गया मेरे को डाइबेटिक हो गया मेरे को बीपी हो गया ऐसे करके डर पाइदा हो गया हमारे सब की अंदर एक डर पाइदा हो गया वो ड इचा जा सब्सक्राइध को नहीं हमारा जेन एक और जाल यह किसे पारई हरा खुइत है context केले कि यह करना उसके साथ हमारे लाइप-स्टेल बहुत बहुत हैं增़ टुल कम हूं मैंने जो चीस बोला है हमारा lifestyle और हमारा food habit लाइफस्टाइल में हमारा food habit है अगर वो सब ठीक है तो हमारा बीमारी से हमको बहुत जादा बीमारी हमको attack नहीं करेगा हमारा lifestyle अगर ठीक है तो आपको सबसे पाहले डर, अपना अंदर की डर को अठाना है, माइन पीस्फुल रखना है, जब बूग लगेगे तो खाना है, हेल्थी फुड को खाना है, करेक्ट आपको नींड की टाइमिंग बहुत इंबोर्टेंड है, ये सब अगर ठीक है तो आपको बहुत चीज की वार बीजे, बिना कोई भी मेडिसिनिस में नहीं होता है, नाचुरली आपका शुगर क्वड़ी क्यूर कर सकता है, तो मैं आपको जो अक्यपेशर पॉइंट दिखा रही है, तीन अक्यपेशर पॉइंट को आपको अक्टिवीट कर लिए, आपको बेविक्ट मिलेगा, फर्स् इसको आपको अक्यपेशर पॉइंट, इसको आपको अक्टिवीट करना है, यह दोनों हाथ में आपको अक्टिवीट करना है, यह इदर एक डिप्रेशन मिलेगा, उसको आप प्रस कर लिजिए, ऐसे करके प्रस कर लिजिए, इदर एक डिप्रेशन है, यह ही ऐसा ही फूर ह आपके हाथ में, आपका middle finger है, इसका tip पे आपको acupuncture point, यह पी 9 है, यह acupuncture point, pericardian 9, इसको आपको ऐसे दबाना है, आइधर आप ऐसे इस फिंगर को ऐसे करके भी आप press कर सकता है, दोनों हाथ में आप press कर लिजिए, यह आपके acupuncture point है, second acupuncture point P9, third acupuncture point आपका four finger आप use कर लिजिए, यह thumb side में, ऐसे इस जगे पे आपको दबाना है, यह अंगुटी पीछे से आपको support लेना है, इसका आप में दिखा रहे हैं, यह अंगुटी इधर रख लिजिए, यह हैं, इसको activate करना है, ऐसे करके इसको activate करना है, यह पूरा acupuncture point आए गई तर, इस acupuncture के साथ साथ अगर आप form remedy करना चाहते तो लोगी के juice बहुत beneficial है, केरला के juice आपको beneficial है, प्रोमगेंड, आपल, ऐसे करके आप fruits को ले सकते हैं, हमारा चरीर में fruits का, जो sweetness है, उसको भी जरूरत पड़ता है, हमारा शरीम में, कटा, मीटा, ऐसे करके sweetness भी जरूरी है, बट वो fruits से जो मिल रहे है, वो sweetness भी जरूरी है, तो आपको यह सब follow करने से आपको benefit मिलेगा, so मेरे यह वीडियो आपको पसंद आगे है, तो like कर लिजी, subscribe कर लिजी, बहुत बहुत धन्यवाद,